Hello friends, welcome to study stage. तो आज की इस वीडियो में हम लोग सांख्यिकी यानी स्टैटिक्स चैप्टर से माध्य, माध्यिका, बहुलक और परिसर यानी चारों जो है हम इसी वीडियो में सीखने वाले हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। तो यहाँ पे पहले हम माध्य सीखते हैं, माध्य निकालना। यहाँ पे हमारा आंकड़ा दिया गया है, कोई संख्या दिया गया है और बोला जा रहा है कि इसका माध्य निकाले। आपके सामने भी इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे और कोई नंबर दिया हुआ रहेगा और उसको बोला जाएगा कि उसका माध्य निकालिए, तो कैसे निकालेंगे। माध्य निकालने के लिए बहुत ही सिंपल सा तरीका क्या है, माध्य निकालने का एक फॉर्मूला भी है। जो संख्या यहाँ पे दिया हुआ रहता है उस संख्याओं का योग करना पड़ता है। माध्य निकालने का फॉर्मूला आप सिंपल सा याद करके रखिए, संख्याओं का योग, संख्याओं का योग, संख्याओं का योग बटे कुल संख्या, बटे कुल संख्या। ये कहने का मतलब क्या है, जो संख्या हमारा दिया गया, जो आंकड़ा दिया गया, उस संख्याओं का योग करना है, मतलब जोड़ना है। तो चलिए सभी संख्याओं को जोड़िए। यहाँ पे दो प्लस पाँच प्लस एक प्लस सात प्लस छः प्लस तीन करेंगे तो दो और पाँच सात, सात एक आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह और छः को जोड़ेंगे तो इक्कीस, इक्कीस और तीन चौबीस, यानी इनको जोड़ने पे हमारा आ रहा है चौबीस। बटे में अब क्या बोला जा रहा है, कुल संख्या। तो संख्या यानी कितना है वो हमें काउंट करना है। एक दो तीन चार पाँच छः, यानी टोटल यहाँ पे संख्या कितना है तो छः है। अब यहाँ पे 24 बटे में छः आया तो यानी 24 में हमें 6 से भाग करना है तो कितनी बार में कटेगा, छः चौके चौबीस, चार बार में कटेगा। तो यही हमारा जो 4 आया यही हमारा इसका माध्य हो जाएगा, इस पूरे नंबर का माध्य हो जाएगा। ठीक, तो चार यही इसका आंसर हो जाएगा। I hope ये आपको समझ में आया होगा। चलिए एक और एग्जाम्पल के साथ इसको हम समझते हैं जिससे कि आपको और अच्छे तरीके से यहाँ पे समझ में आए। तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन हमने लिया है माध्य निकालने के लिए, संख्या लिया है nine four two eight one three twelve और सेवन। ये, ये आंकड़ा दिया गया है, बोला जा रहा है माध्य निकालने के लिए। तो माध्य निकालने का हमारा ये तरीका क्या है, फॉर्मूला क्या है, जो संख्या दिया गया है सभी संख्याओं का योग करना पड़ता है, यानी सभी संख्याओं को जोड़ना है। तो जोड़िए नौ और चार तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह और आठ तो पंद्रह पाँच बीस, तीन तेईस, एक चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस, सत्ताईस यहाँ पे और बारह को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा थर्टी नाइन, उनचालीस और सात यहाँ पे कितना हो जाएगा तो उनचालीस और सात छियालीस, यानी कुल मिलाकर के जोड़ने पे हमारा आया फोर्टी सिक्स। बटे में कितना अब है कुल संख्या करना होता है, यानी कितना संख्या है उसको काउंट करना होता है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कुल संख्या यहाँ पे कितना तो आठ है। अब यहाँ पे इस दोनों संख्या को काट के जो कटने वाला है तो यहाँ से इसको अगर काटते हैं दो बार में तो चार दूना आठ, और इसको दो बार में काटेंगे तो ट्वेंटी थ्री में दो से करेंगे तो यहाँ पे दो बार में कट जाएगा। अब यहाँ पे ये कटने वाला नहीं है, ठीक, ट्वेंटी थ्री बटे फोर ये आपस में कटने वाला नहीं है, तो यही इसका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो यही तरीका है हमारा माध्य निकालने का। I hope ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए यहाँ पे अब हम माध्यिका निकालना सीखते हैं।
तो अगला यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है माध्यिका से थ्री फाइव वन सिक्स और नाइन। ये यहाँ पे संख्या दिया गया, आंकड़ा दिया गया, बोला जा रहा है इसका माध्यिका निकालने के लिए, ठीक। तो माध्यिका निकालने के लिए एक बात आपको ध्यान रखना है, जब भी अगर आप माध्यिका निकाल रहे हैं जो, जो आंकड़ा दिया गया होगा, जो संख्या दिया गया होगा, उस संख्या को सबसे पहले हमें बढ़ते क्रम में लिखना यानी आरोही क्रम में सजाना है, ठीक। आरोही क्रम कहने का मतलब क्या है? आरोही क्रम यानी बढ़ते क्रम में पहले हमें उस संख्या को लिखना है, बढ़ते क्रम में, ठीक। माध्यिका निकालने के लिए तो बढ़ते क्रम में लिखिए। बढ़ते क्रम कहने का मतलब क्या है? पहले सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ठीक। तो इनमें सबसे पहले छोटा कौन सा है? एक है, तो एक, फिर उसके बाद तीन है, फिर उसके बाद पाँच है, फिर उसके बाद छः है, फिर उसके बाद नौ है। तो इस प्रकार हमें सजा लेना है। अब हमें क्या करना है, सजाने के बाद दाहिनी साइड से हम जितना संख्या छोड़ेंगे उतना ही हमें बाएं साइड से भी छोड़ना है, ठीक। तो यहाँ पे दो संख्या यहाँ पे बाएं साइड से छोड़ते हैं और दाहिने साइड से भी यहाँ पे दो संख्या छोड़ते हैं, ठीक। दाहिने साइड से और बाएं संख्या दो संख्या छोड़ने पे हमारा बीच में कौन सा संख्या बच रहा है, तो एक संख्या बच रहा है पांच। तो यही जो है इसका यहाँ पे माध्यिका हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। I hope ये आपको समझ में आया होगा। आप यहाँ पे सोच रहे होंगे अरे यहाँ पे तो दो दो नंबर छूट गया है, बीच में एक संख्या बच गया है तो हो गया। अगर यहाँ पे विषम संख्या रहता, ये सम संख्या वाला था, अगर विषम संख्या रहता, यहाँ पे कोई एक और एक्स्ट्रा नंबर दे दिया हुआ रहता तो यहाँ पे कैसे होता, तो यहाँ पे दो नंबर अगर छोड़ते, इधर भी दो नंबर छोड़ते तो बीच में दो नंबर बच जाता, तो इसको कैसे सॉल्व करते। चलिए इस टाइप का एक और हम क्वेश्चन ले लेते हैं और उसको आपको अच्छे तरीके से समझाते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन।